दोस्तों छठ पूजा के लिए उसी घाट के पास आ गए हैं जहां पर घाट को लूट लिया गया था। चलिए आपको अंदर लेके चलते हैं और अंदर का नज़ारा दिखाते हैं कि किस तरह से शाम का अर्घ देने के लिए छठ पूजा में भीड़ लगा हुआ है। देख सकते हैं लोगों को कि ये एंट्री गेट है, यहाँ से लोग अंदर जा रहे हैं। तो चलिए आपको अंदर लेके चलते हैं और अंदर का नज़ारा आपको दिखाते हैं।
ये मंदिर का मुख्य द्वार से मैं अंदर की तरफ घुस जाता हूँ और देख सकते हैं दोस्तों कि छठ पूजा के लिए कितना भीड़ है और कितने लोग जो है अंदर की तरफ जा रहे हैं। इनके साथ दोस्तों मैं भी गाने बजाने के साथ अंदर की तरफ घुस रहा हूँ और सामने आपको दिखाई दे रहा होगा मुख्य द्वार, वही तालाब में जाने का रास्ता है दोस्तों। यहीं से अंदर घुसेंगे और अंदर जाकर आपको दिखाएंगे कि किस तरह से छठ पूजा के लिए भीड़ लगा है।
ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये एंट्री गेट है और यहाँ पर दो लोग खड़े हैं। जितने भी भक्तगण जा रहे हैं उन लोगों को ये लोग क्या काम करते हैं, आइए पूछते हैं। आप लोग क्या कर रहे हैं आप खड़े होकर?
लोग छठ माता के जितना भी आ रहे प्रसाद सबको सेवा
सेवा कर रहे हैं, माई का सेवा कर रहे हैं हम लोग, सेवा में लगे हुए हैं।
हाँ, जितने भी लोग आ रहे हैं उन लोगों को आप अगरबत्ती देने का काम कर रहे हैं।
ये हम लोग का काम है, ये देना, ये माई का धर्म है, सेवा में लगे हुए हैं।
अच्छा, तो ये धर्म है, तो ये सेवा भावना कर रहे हैं। जितने भी लोग आ रहे हैं डोला लेकर या सिर पर टोकरी लेकर, उनको ये अगरबत्ती देने का काम कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और आगे का नज़ारा आपको दिखाते हैं। दोस्तों मेरे पीछे आपको वही घाट दिखाई दे रहा है जिस घाट को मैंने दिखाया था। देखिए कितना छोटा घाट है और कितना भीड़ है। मैं बैक कैमरा को ऑन कर कर पूरा भीड़ आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ।
दोस्तों ये मंदिर के अंदर का नजारा है, देखिए मंदिर के अंदर मैं आ गया हूँ और ये देखिए तालाब तो दिख ही नहीं रहा दोस्तों, केवल लोगों का भीड़ ही नजर आ रहा। मैं उसी घाट के ऊपर हूँ जहां पर मैंने बताया था कि 2000 लोग वहां पर खड़े होते। देख सकते हैं उस छोटे से घाट के ऊपर कितने लोग हैं, नीचे तक देखिए कितने लोग यहाँ पर खड़े होकर पूजा करने के लिए आए हुए हैं।
देख सकते हैं दोस्तों घाट पर कितना भीड़ है। छोटा सा घाट है लेकिन लगभग आप आराम से देख सकते हैं कि 1000-2000 लोग आराम से इस छोटे घाट पर खड़े हैं। देख सकते हैं दोस्तों छठ पूजा के लिए कितना भीड़ है और इनको रोकते हैं, इनसे बातें करने की कोशिश करते हैं। भैया बताइए कि ये छठ पूजा के बारे में हम लोग को जानकारी दीजिए।
सही भीड़ हो रहा है सर।
पूरा भीड़ है तो ये लोग कितने बजे से यहाँ अभी आना शुरू हुए हैं?
2 बजे से 3 बजे से सबका
2 बजे से 3 बजे। कितने बजे तक ये भीड़ रहेगा?
रहेगा 7-8 बजे।
दोस्तों आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि किस तरह से छठ पूजा हो रहा है। तो मैं किसी घाट के कोई किनारे पर जाता हूँ और जाकर जहाँ छठ पूजा हो रहा है वहाँ आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कैसे छठ पूजा होता है और कैसे।
तो ये देखिए अद्भुत नजारा, इस महिला ने कुछ मन्नत मांगी थी, इनका मन्नत पूरा हो गया और पूरे रास्ते ये सर झुकाते हुए छठ माँ के दरबार तक आए हैं। माता इनकी मनोकामना पूर्ण करे। तो आप लोग देख सकते हैं कि कुछ महिलाएं जो है पानी में उतर चुकी हैं और पानी में उतरकर छठ माँ की पूजा के लिए वो स्नान करने को तैयार है। पहले वो पानी में डुबकी लगा लेंगी, उसके बाद सच्चे मन से सूर्य देव को प्रार्थना करेंगी। दोस्तों तो आप देख सकते हैं कि सच्चे मन से महिलाएं जो है पानी में डुबकी लगा रही हैं सूर्यदेव के लिए। और दोस्तों साथ ही साथ एक नजारा और देखिए कि छठ माँ के प्रति लोगों का कितना आस्था है। पूजा करने वाले केवल कुछ ही लोग हैं दोस्तों, लेकिन देखने वाले हजारों लोग घाट के किनारे खड़े होकर छठ माता का दर्शन कर रहे हैं। साथ ही साथ देखिए महिलाओं ने डुबकी लगा लिया है, अब वो सूर्यदेव को अर्घ देना शुरू करेंगे। देखिए दोस्तों घाट के किनारे किस तरह से सूर्यदेव को अर्घ देने के लिए हर एक सूप में फल रखा हुआ है, नारियल रखा हुआ है। आप देख सकते हैं इस तरह से दोस्तों छठ माता की पूजा की जाती है। दोस्तों सूर्यदेव को अर्घ देने के लिए हर एक सूप में आपको नारियल और दिया जलता हुआ नजर आ रहा है। ये होती है दोस्तों छठ पूजा के प्रति आस्था।
दोस्तों शाम का वक्त है, आप देख सकते हैं कि महिलाएं किस तरह से पानी में उतरकर छठ माता का अर्घ देने के लिए और सूर्यदेव का पूजा करने के लिए देखिए पानी में उतरी हुई हैं। ये शहरी इलाका है, शहर में देखिए एक छोटा सा तालाब होता है और तालाब में किस तरह से भीड़ होता है आप देख सकते हैं। चारों तरफ आपको हजारों की संख्या में लोग यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। जो पूरे
को अर्घ देने के लिए पहले जो महिला पूजा करती है उसके हाथ में हल्दी, अक्षत, सिंदूर वगैरह वगैरह लगाया जाता है, जो कोई भी महिला लगा सकती है। बहुत पुण्य का काम होता है। इसके बाद हाथ में सूप दिया जाता है और सूप को लेकर पानी में चारों तरफ गोल गोल घूमकर सूर्यदेव को अर्घ दिया जाता है। देख सकते हैं दोस्तों सूर्यदेव को अर्घ देना शुरू हो चुका है। हाथ में सूप लेकर महिलाएं जो है दोस्तों पानी में गोल गोल घूम रही है और सूर्यदेव को अर्घ दे रही है। और कुछ लोग जो है हाथ में पात्र लेकर सूर्यदेव को जल डालने का काम कर रहे हैं। ये बहुत ही पुण्य का काम होता है, जिसका हिस्सेदार मैं भी बनना चाहता हूँ और मैं भी जरूर जल डालूंगा दोस्तों पूरे ब्लॉग के दौरान। देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से गोल गोल घूमा जा रहा है और घूमकर सभी लोग जो है सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हैं। और अर्घ देने के लिए दोस्तों हाथ में उसी सूप को लिया जा रहा है जिसे घाट के किनारे रखा गया था।
दोस्तों मेरे पीछे देख सकते हैं कि महिलाएं जो है किस तरह से सूर्यदेव को अर्घ दे रही हैं। आप देख सकते हैं कि भारी सूप को हाथ में लिया जा रहा है, कुछ लोग हाथ से जल दे रहे हैं, जिनके पास लोटा है वो लोटा से सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हैं। और सूर्यदेव को अर्घ देना गाय को खाना खिलाने के बराबर है। देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से सूर्यदेव को अर्घ दिया जा रहा है। महिलाएं जो है सूर्यदेव को अर्घ देने के लिए देख सकते हैं किस तरह से सूप को लेकर घूर रही है पानी में, आपको दिखाई दे रहा होगा देखिए। और कितना भीड़ है आप देख सकते हैं। ये देखिए भीड़ का नज़ारा। तो सूर्यदेव को मैं भी अर्घ दे देता हूँ। अर्घ देने के लिए ये पानी को यहाँ से उठाते हैं और अर्घ देने के लिए दोस्तों यहाँ पर आ जाते हैं और सूर्यदेव को हम भी अर्घ देने का पूरा, ताकि सूर्यदेव का फल जो है हमें भी प्राप्त हो। तो मैं भी एक भिक्षुक की तरह लाइन में खड़ा हूँ और सूर्यदेव को अर्घ देने का प्रयास करते हैं। ये मैंने भी सूर्यदेव को अर्घ दिया है।
सूर्यदेव को अर्घ देना, एकदम सूर्यदेव को अर्घ देना एकदम गाय को खाना खिलाने के बराबर है। बहुत ही पुण्य का काम है दोस्तों। देख सकते हैं हजारों की संख्या में लोग हैं जो सूर्यदेव को अर्घ देने के लिए यहाँ पर भीड़ लगाकर खड़े हैं। देख सकते हैं कि अर्घ देने के लिए कितना भीड़ लगा हुआ है। बहुत ही पुण्य का काम होता है सूर्यदेव को अर्घ देना दोस्तों। तो मैंने भी सूर्यदेव को अर्घ दिया है। दोस्तों छठ पूजा का जो त्योहार है ये बहुत ही एक पावन और पवित्र त्योहार है। इस त्योहार को करने के लिए लगभग महिलाएं जो है 36 घंटे भूखे रहती हैं और भूखा रहकर दोस्तों छठ माँ का पूजा करती है। तो अभी आपको दिखाएंगे कि भूखे प्यासे रहने के बावजूद भी कितना भारी एक केला का थम है, उसको महिलाएं उठाकर जो है सूर्यदेव को अर्घ देती है। देख सकते हैं कि कितना भारी ये केला का थम है और इसको जो छठ पूजा करते हैं दोस्तों उनके अंदर एक अद्भुत पावर होता है और महिलाएं जो है इतने भारी केला के थम को उठाकर सूर्यदेव को अर्घ देती है। दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा आपको? अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching us. मिलेंगे एक अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।